तो ऐसे साफ्ट्वेयर या वेबसाइट की स्कीन रिकॉर्डिंग करने के लिए आपको ये दो साफ्ट्वेयर की जरूत पढ़ेगी ये बिल्कुल फ्री है और कैसे डाउनलोड करना है मैं स्टेप बाई स्टेप बताता हूं इस वीडियो में आप भी ना स्किप किये हुए तो इन दोनों को डाउंलोड करने के लिए हमें सिंपली कोई भी ब्राउजर चूोझ करना है यहां गूगल क्रोम सब सबसे पहलें कोई भी ब्राउजर यूज Tube कर सकते हैं मैं गूगल क्रोम यूज़ कर रहा हूं तो सिंपली आपको सर्च करना होगा ब्लुय स्टेख उस tw जो पहले option पे website दिख रही है ऐसी कुछ आपको website दिखेगी तो यह download blue stick 5 पे click करना है यह simply installation process से next next करते जाए और install पे click कर दिजा आपका यह अच्छे से install हो जाएगा उसके बाद आपको दूसरे software की ज़रत पड़ेगी देख सकते हैं इसका नाम है free came at इसके भी version काफी release होते हैं तो पहली जो website आपको दिख रही है इस पे click करना है ऐसी कुछ website इसकी दिखती है तो आप अच्छे से देख लीजेगा आपको दूसरी website पे मत जाएगा उसके डाउनलोड हो जाएगा और simply से install कर लीजिए उसके बाद क्या करना है आपके सिस्टम में successfully अगर यह दोनों software इंस्टाल हो जाएंगे तो ऐसा कुछ shortcut आपको देखने को मिल जाएगा तो blue stick पर right click करिए और open पर click करिए यह थोड़ा सा heavy software है खुनने में समय ले सकता अगर यह तुरंत यह open हो जाएगा इसमें काफी feature मिलते हैं आप game भी खेल सकते हैं time pass भी कर सकते हैं लेकिन यह समय लेता है लोड़ होता है तो जब तक लोड़ होता है मैं कुछ game खेलता हूं इसमें भी आप game खेल सकते हैं तो आप कुछ funny video भी देख लीजे जब तक लोड़ हो काफी समय लेता है तो देखते हैं कब तक लोड़ होता है तो मैं थोड़ा video cut कर देता हूं कि आपको असानी हो अरे यह तो लोड़ हो गया तो चलिए यह देखिए यह लोड़ हो चुका है यहाँ पर देख सकते हैं आप बहुत सारे game मिल जाएंगे time pass भी कर सकते हैं आप game बहुत सारे अच्छे अच्छे game मिल जाएंगे और यहां पर देख सकते हैं आप बहुत सारे जो android के game वह भी मिल जाएंगे तो आप जो भी extra चीज इंस्टॉल करेंगे वह यहां पर आपको software देखने को यानि आप देखने को मिल जाएगी मैंने यह सब इंस्टॉल कर रखा है तो कोई भी आपका जो educational एप है जिसमें आपको recording करने स्क्रीन कोई भी एप है यह कोई भी हो सकता है कुई सीका भी आप कर सकते हैं सिंप्ली यहां सर्च करना है यह छोटा साब कह सकते यह android है यह जिसे नहीं पता है मैं बता दूए काफी ज्यादा secure एप है इसमें अगर इसकी recording हो जाती है तो सारे software में हो जाएगी मैंने इसे smartphone में भी कैसे करना बताया था आप देख सकते हैं मेरी वीडियो आई बटन पर या आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं वहां आपको देखने को मिल जाएगी मैं सिंपली से install कर लिया उसके बाद देख सकते हैं यह अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है अगर आपको थोड़ा सा भी हैल्प हो रहा है तो जरूर सब्सक्राइब करिए क्योंकि मैं इस चैनल पर Windows operating system से नए नए अपडेट डालता रहता हूं कौन से software अपडेट है कैसे क्या करना सब बताता हूं अगर आप सेटिंग में जाना चाहते हो तो सेटिंग में जाके कर सकते हैं जो में लप्ट आप में करे रहा हूं अगर smartphone में आपको screen recording करनी है restricted apps की तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं उस पर लगबग 2 लाग व्यूज होने वाले हैं तो यहां पर red color के बटन पर click कर दिजिए देखिए recording हो गई on तो कोई भी आप software यानी apps हो गई website हो गई या educational apps हो गई कोई भी हो गई उस पर आप जा सकते हैं जैसे मैं इसकी screen recording कर रहा हूँ आप Google क्रोप में जाकर उस website को open कर लिजे और ऐसे ही screen recording कर लिजे तो वो screen recording हो जाएगी screen recording जैसे भी करनी है आप देख सकते हैं आप software यूज करिए अगर आपको कोई apps में भी screen recording करनी है तो कर सकते हैं साहरे से मैं दिखाता हूँ मैं इसे पूरी तरह screen recording कर चुका हूँ अब मैं आपको प्रूब दिखाऊंगा उससे पहले जो recording आपने किए उसे save भी तो करना पड यहां से आप done पर click कर दीजिए save हो जाएगा या फिर आप hidden icon में जाके यहां पर click करके देख सकते हैं यहां पर click कर दिए यह डारेक्ट आपको उसी एप में redirect कर देगा यह देखिए जो हमने screen recording की है उसका preview ऐसी कुछ आपको recording देखेगी यहां black screen नहीं देखेगी यह देख चूज कर लेजिए और save पर click कर देजिए जब पूरी green line भर जाएगी तो आपका video save हो जाएगा तब तक अगर आपके smartphone में storage problem है space नहीं है तो मैंने एक video डाले कि बीना file delete किये हुए कैसे आप अपने smartphone के storage increase कर सकते हैं Windows 11 के amazing features वाले video भी मेरे channel पर पढ़े हुई है अब देखे जरूरी फायदा होगा तब तक यह video save हो चुकी है अब हम इससे play करेंगा और आपको मैं प्रूब दिखाता हूं यह WMB format की है video आप इसे MP4 में भी convert कर सकते हैं तो देखे कहीं भी black screen आपको नहीं देखने को मिलती है मैं Windows operating system से जुड़े latest tips and tricks और उसके जो latest update आते हैं उस पर वीडियो बनाता हूं जो आपके काम आगी साथ ही मैं smartphone से जुड़े भी latest tips and tricks डालता रहता हूं जो आपको बहुत ही फायदा होगा storage problem हो गए इसकी recording में restriction हो गया सबकी मैंने playlist बनाई हुई है आप उसे जरूर देखिए मेरे चैनल पर विजिट करिए आपको जरूरी फायदा होगा मैं टेक वीडियो बनाता हूं कोमेडी के साथ इससे आप बोर नहीं होंगे साथ ही security के चलते मैंने वीडियो के कुछ सीन बलर कर दी है आप हर अपते हमारे चैनल पर जरूर विजिट करिए आपको जरूरी फायदा होगा